2021 में नीति आयोग ने 72,000 करोड़ रुपीस का प्रोजेक्ट प्रपोज किया था अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में ग्रेट निकोबार की होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए। इस प्रोजेक्ट का आज के टाइम पे हाई लेवल पे अपोजिशन हो रहा है एंड ये आज के टाइम पे टॉपिक ऑफ डिस्कशन बना हुआ है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे प्रोजेक्ट क्या है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्ट की हिस्टोरिकल ओरिजिन क्या है, कैसे चाइना एक बहुत बड़ा कारण बना हुआ है प्रोजेक्ट की इम्प्लीमेंटेशन के पीछे। जानेंगे कि ये ग्रेट निकोबार कहाँ पर है, भारत की कौन-कौन सी कम्युनिटीज़ यहाँ रहती हैं और हिस्टोरिकल क्या हिस्ट्री है इन कम्युनिटीज़ की, कैसे ये यहाँ पर गई, कब गई, कब मेनलैंड से इंडियंस यहाँ सेटल हुए, क्यों हुए, किसने कराया, क्यों भारत में इस प्रोजेक्ट को क्रिटिसिज्म मिल रहा है इतना ज़्यादा, क्यों कांग्रेस ने इमीडिएट सस्पेंशन मांगा है क्लियरेंस का जो इस प्रोजेक्ट को ग्रांट हुई है और इन एनजीटी ने डिक्लाइन कर दिया है ग्रांटेड क्लियरेंसेज में इंटरफेयर करने से। जानेंगे कि प्रोजेक्ट में क्या-क्या इकोलॉजिकल एंड सोशल कंसर्न्स हैं और क्यों फ्रिक्वेंट अर्थक्वेक्स का थ्रेट इस पर्टिकुलर रीजन में बना हुआ है। आज के टाइम में शिपिंग लेन्स को प्रोटेक्ट करना जितना ज़रूरी हो गया है उतना ज़रूरी पहले नहीं था, खासकर इंडिया जैसी कंट्री में जो तीनों ओर से पानी से घिरी है। चाइनीज़ शिप्स बार-बार हमारे एरियाज़ में आती हैं। चाइना ने हमारे ऑल अराउंड पोर्ट्स बिल्ड कर दिए हैं और उनकी इतनी ज़्यादा प्रेजेंस हो गई है जो हमारे लिए मैटर ऑफ कंसर्न है। इंडिया की साइड देखें तो इंडिया ने भी ओवर the years कोशिश कर रहा है इस एरिया में स्ट्रांग होने की, खुद को बूस्ट करने की और डेटरेंस बिल्ड करने की। उसी को देखते हुए इंडिया ने एक स्टेप लिया है और ये प्रोजेक्ट प्रपोज किया है अंडमान और निकोबार आइलैंड में ग्रेट निकोबार आइलैंड प्रोजेक्ट। तो इस प्रोजेक्ट में क्या होगा? इस प्रोजेक्ट में मुख्य चार काम बताए गए हैं। पहला है इंटरनेशनल शिपमेंट टर्मिनल बनाना, दूसरा है वहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाना, वहाँ पे एक टाउनशिप बनाना और चौथा है वहाँ पे पावर प्लांट बनाना, सोलर पावर प्लांट बनाना। इस प्रपोज्ड पोर्ट से जो पहला हमारा काम है इंटरनेशनल शिपमेंट टर्मिनल पोर्ट बनाना, तो ये जो प्रपोज्ड पोर्ट है अगर हम ये बना लेते हैं तो हम कार्गो ट्रांसशिपमेंट में एक मेजर प्लेयर बन सकते हैं, जिससे हम पार्टिसिपेट कर पाएंगे रीजनल और ग्लोबल मैरीटाइम इकोनॉमी में। अभी हमारे पास कोई भी इंटरनेशनल ट्रांसशिपमेंट पोर्ट नहीं है। अभी श्रीलंका के पास एक है जहाँ पे बड़ी बड़ी शिप्स में सामान आता है और वहाँ पे वो सामान, अ, को लोड किया जाता है छोटी छोटी शिप्स में, जहाँ से वो इंडिया आता है। तो ये भारत का पहला trans international trans shipment port होगा जिससे इंडिया की इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। दूसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट वहाँ पे प्रपोज्ड है। प्रपोज्ड एयरपोर्ट से मैरीटाइम सर्विसेज में ग्रोथ आएगी, नेशनल इंटरनेशनल विजिटर्स अट्रैक्ट होंगे, जिससे अगेन हमारी इकोनॉमी को बेनिफिट मिलेगा। भले ही नीति आयोग ने प्रेजेंट फॉर्म में इस प्रोजेक्ट को प्रेजेंट किया है, लेकिन, लेकिन इस प्रोजेक्ट की एक लॉन्ग हिस्ट्री है।
ग्रेट निकोबार में पोर्ट बनाने के प्लान्स 1970 से चल रहे हैं, जब इंडिया की ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ने यहाँ पर टेक्नो इकोनॉमिक फिजिबिलिटी स्टडीज़ कराई थी और इस पर फोकस किया था कि ये जगह वर्ल्ड के बिजिएस्ट इंटरनेशनल सी रूट्स के काफ़ी करीब है। तो यहाँ पोर्ट बनने से इंडिया का ग्लोबल मैरीटाइम ट्रेड में पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट की लोकेशन से Colombo, Malaysia and Singapore equal distance पर पड़ते हैं और ये तीनों ये तीनों वर्ल्ड के शिपिंग इंडस्ट्री के की रीजनल हब्स हैं। सो, ये लोकेशन स्ट्रेटजिक लोकेशन है। साथ ही में इस लोकेशन के नियर में तीन चौक पॉइंट्स हैं। चौक पॉइंट्स हैं तीन, जिनका नाम है Malacca Strait, Sunda Strait and Lobang Strait. ये चौक पॉइंट्स इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि अगर हम हमने इन्हें ब्लॉक कर दिया तो इंडियन और पैसिफिक ओशन में आपस में कनेक्टिविटी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। और चाइना चाइना इस तरह की हरकतें करता रहता है कि फ्यूचर में चांसेस हैं कि चौक करते हैं। इसीलिए ये प्रोजेक्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिससे हम चाइना को डेटर कर सकते हैं। अभी म्यांमार के म्यांमार के कोको आइलैंड में, जो आइलैंड अंडमान निकोबार से 55 किलोमीटर की दूरी पर है, वहाँ पर चाइना अपनी मिलिट्री फैसिलिटी डेवलप कर रहा है। वैसे चाइना पूरे इंडियन एंड पैसिफिक ओशन में ही एक्सपेंड कर रहा है, लेकिन इस आइलैंड में प्रेजेंस कुछ ज़्यादा ही हो गई है और मिलिट्री फैसिलिटी अगर यहाँ पे बन गई तो इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी को ज़्यादा खतरा हो जाएगा। इसीलिए इंडिया का इस लोकेशन में प्रेजेंट होना एक स्ट्रेटेजिक नेसेसिटी बन गया है। तो अभी तक हमने इस प्रोजेक्ट के बारे में जाना, चाइना के रोल के बारे में जाना, तो अब जानते हैं कि ग्रेट निकोबार कहाँ पर है और कौन-कौन सी कम्युनिटीज़ यहाँ रहती हैं और कैसे इन कम्युनिटीज़ की इम्पोर्टेंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा है। ये आइलैंड इंडिया के सदर्न मोस्ट टिप पर है। सिक्स हंड्रेड आइलैंड्स का एक ग्रुप है ये। हिली एरिया है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। बारिश काफ़ी ठीक ठाक होती है, three thousand five hundred M M तक की होती है। एंड एंडेंजर्ड और एंडेमिक स्पीसीज भरी पड़ी हैं। 910 स्क्वायर किलोमीटर का ये एक पूरा एरिया है। मोस्टली यहाँ पे दो ट्राइबल कम्युनिटीज़ रहती हैं, शोम्पन और निकोबारीज। शोम्पन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कम्युनिटी है जो यहाँ पे रहती है। नंबर इसका कम है, 200 से 300 नंबर है, इन लो, लोगों का नंबर इतना ही है। और ये जंगलों के एकदम बीच में रहते हैं, बाकी वर्ल्ड से कोई कांटेक्ट नहीं है इनका। हंटर गैदरर्स हैं ये, हंटर गैदरर्स की तरह रहते हैं। लैंग्वेज इनकी एकदम यूनिक है जो बाकी किसी कम्युनिटी की नहीं है। शेड्यूल्ड ट्राइब्स की लिस्ट में पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स में इनको रखा गया है। पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स की कैटेगरी में इनको रखा गया है।
फिर जो दूसरी कम्युनिटी है निकोबारिस, ये इनका ज़्यादातर काम क्या है, ये फ़ार्मिंग और फिशिंग करते हैं। दो ग्रुप्स में ये निकोबारीज रहते हैं, ग्रेट निकोबारीज और लिटिल निकोबारीज। ग्रेट निकोबारीज का नंबर 450 के अराउंड है, लिटिल निकोबारीज 850 के अराउंड रहते हैं। अलग अलग जगह पे दोनों रहते हैं। जो ग्रेट निकोबार में रहने वाली की ज़्यादातर जनसंख्या है वो एक्चुअली में मेनलैंड इंडिया से यहाँ पे सेटल हुई है। क्या हुआ था कि 1968 से 1975 के बीच में इंडियन गवर्नमेंट ने पंजाब, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु की रिटायर्ड मिलिट्री सर्विसमैन को उनकी फैमिली के साथ यहाँ पे सेटल करवा दिया था। अराउंड 350 हाउसेस बनवाए थे, 15 एकड़ की लैंड के साथ सेवन विलेजेस इनको दे दिए गए थे, जहाँ अंडमान एंड निकोबार के लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स और पंचायत भी बनाई गई हैं। इस एरिया में मेनलैंड इंडिया और अंडमान आइलैंड से fish folks, agriculture, construction labourers, business वाले, administrative staffs, engineers, teachers, foresters short और लॉन्ग टर्म में माइग्रेशन करते रहते हैं। तो ओवरऑल अगर देखें तो इस आइलैंड की पॉपुलेशन 6000 के आसपास है। पॉपुलेशन का डाटा अप्रॉक्स में है और जो भी वहाँ पे रिसर्चर्स रहते हैं उन्होंने ये सारा डाटा प्रोवाइड कराया है। तो ये तो बात होगी वहाँ की लोकेशन की और वहाँ की थोड़ी जियोग्राफी की और वहाँ के लोगों की। अब देखते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं जो इस प्रोजेक्ट से इन उस एरिया को, उन लोगों को हो सकती हैं जिसकी वजह से इनका अपोजिशन हो रहा है। तो क्रिटिसिज्म तो हो रहा है क्योंकि प्रोजेक्ट लार्ज स्केल पर इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन करेगा और ट्राइबल लोगों के राइट्स को वायलेट करेगा। इसमें 130 किलोमीटर स्क्वायर के जंगल को हटाया जाएगा और करीब 10 लाख पेड़ काटे जाएंगे। 10 लाख पेड़ काटे जाएंगे। 2021 में इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ की दो wild life sanctuaries Galathea Bay और मेगापोड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाई कर दिया था ताकि प्रोजेक्ट स्मूथली प्रोसीड किया जा सके। साथ ही साथ ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल बनेगा यहाँ पे गलेथिया बे में, जो एरिया वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेस्टिंग साइट है जायंट लेथरबैक टर्टल्स और मेगापोड के लिए। और ये दोनों species wild life protection act के 1972 के स्केड्यूल वन में लिस्टेड हैं। स्केड्यूल वन में वो स्पेसेस लिस्टेड होती हैं जिनको इंडियन लॉज के तहत हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दी जाती है। अब तीसरा जो इम्पोर्टेंट क्रिटिसिज्म हो रहा है वो हो रहा है कि यहाँ की जो वल्नरेबल ट्राइब है शोम्पन, जिसकी बात हमने पहले की, जो हंटर गैदरर्स हैं, 200 से 300 ही नंबर है इनका, जिनको बहुत खतरा हो सकता है। इनकी इनकी बात करें तो इनको सबसे ज़्यादा खतरा है डिजीज़ेस का, क्योंकि ये ट्राइब बाहरी दुनिया से बिल्कुल भी कांटेक्ट में नहीं रहते हैं। इनमें अभी तक इंडिया की जनरल पॉपुलेशन को होने वाली इन्फेक्शियस डिजीज़ेस के लिए इम्यूनिटी डेवलप नहीं हुई है, तो ये कम्युनिटी रिस्क में है।
और नीति आयोग ने जो पोर्ट डेवलप करने के लिए एरिया प्रपोज किया है, वो इन शोम्पेन की सेटलमेंट के साथ ओवरलैप कर रहा है। ग्रेट निकोबार के कॉम्पल बे की लोकल पंचायत ने भी अपने कंसर्न्स रेज किए हैं। साथ ही में नेक्स्ट जो क्रिटिसिज्म हो रहा है, वो इस वजह से हो रहा है कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट पर रिसर्च कर रहे स्कॉलर्स ने कंसर्न शो किया है कि प्रोजेक्ट के प्रोपोनेंट प्रपोज्ड एरिया में अर्थक्वेक के रिस्क को असेस करने में फेल हो गए हैं। अंडमान और निकोबार रिंग ऑफ फायर में लोकेटेड है, जो सिस्मिकली एक्टिव रीजन है, जहाँ थ्रू आउट ईयर अर्थक्वेक्स आते रहते हैं और पिछले दस सालों में इस रीजन में 500 से ज़्यादा वेरियस मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक्स एक्सपीरियंस किए गए हैं। ये एरिया कैटेगरी फाइव में आता है, जो कि एक ऐसा जियोग्राफिकल एरिया है जहाँ सबसे ज़्यादा सिस्मिक हजार्ड्स होते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के ये सारे कंसर्न्स हैं, इकोलॉजिकल सोशल कंसर्न्स हैं, डिज़ास्टर रिलेटेड कंसर्न्स हैं, लेकिन साथ ही साथ में ये प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए स्ट्रेटजिकली इंपॉर्टेंट है, एडवेंटेजियस है इंडिया के लिए, इंडिया की strategic Growth के लिए। तो साथ में इंडिया गवर्नमेंट के सामने एक चैलेंज है कि प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट और ग्रेट निकोबार की इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी को बैलेंस रखने का चैलेंज है गवर्नमेंट के सामने। अगर प्रोजेक्ट को सस्टेनेबली डेवलप करें तो गैप को एड्रेस किया जा सकता है।